नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बहुत बढ़िया Internship के बारे में बताने वाला हूँ। इसका नाम है legal internship opportunity at Blockchain Governance Council. ये बहुत बढ़िया Internship है। यहाँ पे आपको तीन या चार महीनों की Internship देखने को मिलेगी। अब Blockchain Governance Council के बारे में आपको पहचानना है तो आप इनके बारे में गूगल पे सर्च भी कर सकते हो, ये किस तरह की अथॉरिटी है, क्या क्या काम आपको करने को मिलते हैं। मैं आपको यहाँ पे एज अ मेंटोर मैं आपको legal internship के बारे में अपडेट देने के लिए आया हूँ। ये तीन या चार महीनों की Internship होगी, दो स्लॉट्स हैं, एक तो तीन महीने वाला स्लॉट है और एक चार महीने वाला स्लॉट है। तो जिन लोगों को लगता है कि यार मैं अभी लॉ कॉलेज में हूँ और पढ़ रहा हूँ तो मुझे Internship की रिक्वायरमेंट है ताकि मैं भी एरिया को, लॉ की फील्ड को अलग अलग जगह पे Internship करके एक्सप्लोर कर सकता हूँ अपने आगे फर्दर जब मेरी एलएलबी कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में, तो सबसे बेस्ट है कि आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये पोर्टल ओपन है केवल चार मई 2023 से लेके 15 मई 2023 तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म इन तक पहुँच जानी चाहिए। आप इसके अलावा कहीं पे भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजते हो तो सॉरी, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। क्लियर तौर पे मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, अभी ये जो लिंक है ना, ये आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दे दूंगा, इसकी टेंशन बिल्कुल मत लेना। सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक होगा, क्लिक करना, ये पोर्टल आपके ऊपर ओपन अप हो जाएगा। तो कैंडिडेट्स को अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, साथ में रिज्यूम और अपना एक कवर लेटर भी तैयार करना है, तीन सौ शब्दों का लिखा होगा, हाँ लिखा है ना, तीन सौ शब्दों का आपको अपना आ, कवर लेटर भी तैयार करना है। अब ये कवर लेटर का मतलब क्या होता है भाई, देखो गूगल के अंदर आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस चीज की खुद निभानी है। कवर लेटर का मतलब ये होता है कि आपसे रिक्रूटर ये जानना चाहता है कि भाई आप Blockchain गवर्नेंस के अंदर Internship क्यों करना चाहते हो, आपका इंटरेस्ट कैसे जागा, आपको इसके बारे में क्या-क्या जानकारी है, थोड़ी भी जानकारी है ना वो भी बहुत इनफ है। इसीलिए मैंने भी वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था गूगल पे आप एक बार एरिया को चेक कर लेना, ताकि मेरे मुंह से वर्बली बताने से कोई फायदा नहीं होगा। मैं बताने को आपको दस मिनट लेके बता भी दूंगा सारी चीज, बट उससे आप अपना कवर लेटर बहुत अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर पाओगे जब तक आप खुद नहीं पढ़ोगे बैठ के, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपके पास इनफ टाइम है, पंद्रह मई दो हज़ार तेईस तक आपको अपनी एप्लीकेशन फॉर्म डालनी है अपने एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। तो तीन सौ वर्ड्स तक आपको अपना कवर लेटर प्रिपेयर करना है। रिज्यूमे में आपने क्या अपना कैरियर के अंदर अपना प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, बारहवीं में आपने कोई कंपटीशन में पार्ट लिया था, कॉलेज में हो कोई मूट कोर्ट के अंदर पार्ट लिया था, कोई जीते हो या कोई भी पोजीशन आई है या फिर केवल पार्टिसिपेट करा है, वही सफिशिएंट है। ये रिज्यूम में आप सारी चीजें अपनी डाल सकते हो। एक्सप्लेन करना है आपको सारी चीजें कवर लेटर के अंदर कि भाई कैंडिडेट का इंटरेस्ट क्या है Blockchain गवर्नेंस के अंदर, और एक्सप्लेन करना है एक एक अपना मोटिवेशन कि क्यों आपको क्या मोटिवेशन पॉइंट लगा कि मुझे Blockchain की Internship करनी चाहिए। ठीक है, ये सारी बातें देखो लिखनी पड़ती है। अब मानो या ना मानो, जब भी रिक्रूटमेंट जो कर रहा होगा ना, वो इस बात को गौर रखते हुए आपको आपकी एप्लीकेशन को कंसीडर करके आपको सीधा Internship दे देगा। याद रखना, कोई अदर फॉर्मेलिटीज में आपको फंसना ही नहीं पड़ेगा। जितना बढ़िया कवर लेटर, जितना बढ़िया बढ़िया रिज्यूम, उतना एकदम चांस मिलता है आपको Internship ग्रैब करने का, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। आप लोग मेरी बात पे अभी भरोसा नहीं करोगे, जब आपकी एलएलबी पूरी हो जाएगी ना, तब आपको रियलाइज होगा कि यार सर ने एक बात जेन्युइन बोली थी कि Internship करना बहुत जरूरी होता है। ठीक है, चलो, ये तो मेरी ईमेल आईडी आपको पता ही होगा, ठीक है। यहाँ पे ईमेल आईडी भरनी है आपको, ठीक है, और अपने कैंडिडेट का नाम और लॉ स्कूल का नाम और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, मतलब बारहवीं पास हो ना या तीन साल वाले एल कर रहे हो, ग्रेजुएट हो ना, ठीक है, ये भी लिखना, रहते कहाँ हो, और ईमेल आईडी दोबारा भरनी है आपको, पीरियड ऑफ इंटर्नशिप का ये तीन साल वाला या चार साल वाला, व्हाट्सएप का कॉन्टैक्ट नंबर अगर इन्हें कॉन्टैक्ट करना हो, कॉल करना हो आपको कि आप सेलेक्टेड हो वगैरह वगैरह, और आपको अपने यहाँ पे कवर लेटर अपना अपलोड करना है एंड रिज्यूम अपना अपलोड करना है, देन सबमिट कर देना, बात खत्म। बस इतना छोटा सा काम आपको करना है। इतना काम अगर आप कर देते हो आपकी एप्लीकेशन डायरेक्ट उन तक पहुंच जाएगी। बस शर्त क्या है, पंद्रह मई 2023 तक या उससे पहले, ठीक है, बस इतना सा काम करना है आपको। अगर ये सक्सेसफुली आप कर लेते हो तो बहुत बढ़िया जगह आपकी इंटर्नशिप लग जाएगी, याद रखिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। कोई भी आपका डाउट हो, क्वेरी हो, इश्यूज हो, ऐसी ऐसी या मैं फर्दर इंटर्नशिप्स के बारे में जो क्रीम होती है ना, मैं केवल इस पर वीडियो बना के आपको प्रोवाइड कराता हूँ। ऐसे तो आपको इधर उधर की बहुत सारी इंटर्नशिप्स देखने को मिल जाएगी जो यूज़ में नहीं होती आपकी लाइफ में, याद रखना। जो आपकी लाइफ में एक अच्छी नॉलेज प्रोवाइड कराने वाली इंटर्नशिप्स होती है, केवल वही इंटर्नशिप्स के अपडेट्स मैं आपको लेकर आता हूँ और लीगल जॉब्स के बारे में भी, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आपको कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.